चलो बच्चों, so let's recap what we did in the last lecture. हमने बात की थी last time oxidation number method से बैलेंस करना है Redox रिएक्शन को in acidic and basic medium, तो उसके स्टेप्स क्या होंगे। स्टेप्स बहुत सिंपल थे। पहला स्टेप था balance everything except hydrogen oxygen. Second, oxidation number किसका कम हुआ किसका इंक्रीज हुआ वो चेक करो, रिड्यूस्ड ऑक्सीडाइज स्पीशीज को पहचानो एंड ऑक्सीडेशन नंबर को इक्वल बैलेंस करो ऑन बोथ साइड्स, है ना। That is जितना कम हुआ उतना, उतना ही इंक्रीज होना चाहिए, बैलेंस करना है। थर्ड स्टेप था ऑक्सीजन एटम्स को बैलेंस करना, how? By adding water molecule. फिर उसके बाद हाइड्रोजन को बैलेंस करना है बाय एडिंग H plus. अगर बेसिक रिएक्शन है तो जितने भी H plus ऐड किए थे, स्टेप 4, अगर बेसिक मीडियम में है तो क्या करना था, जितने भी H plus ऐड किए थे same number of OH on both sides आपको ऐड करने, राइट। और H plus और OH माइनस जो सेम साइड पे उसको ऐड करके H2O बना देना है। अगर दूसरे साइड पे वाटर है उसके साथ कैंसिल भी कर देना है, that is fine. And step number 5 is check everything, charges automatically balance हो जाते हैं, आपको चेक करने की जरूरत नहीं है। नोट क्या किया था हमने, आपके स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, अगर एसिडिक मीडियम है तो step number 4 will be omitted, skipped नहीं करना है। Now the next method, the next method will be the ion electron method or the half reaction method. Overall, the steps will remain the same, to be honest. The first, uh, the first thing that you do before actually starting the steps of balancing, the first thing that you do here is you separate the redox ka reaction into a reduction part and an oxidation part. ये मेन चीज है, मतलब कि पहले ही आप इक्वेशन जो आपको दिया हुआ है क्वेश्चन में उसको रिडक्शन वाले पार्ट को अलग कर दो और ऑक्सीडेशन वाले पार्ट को अलग कर दो, पहले आप ये कर लो, ठीक है। एक बार आपने वो कर लिया, रिडक्शन ऑक्सीडेशन के पार्ट को आपने अलग-अलग कर दिया, उसके बाद के जो स्टेप्स है वो मोर और less they remain the same. क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? मैंने क्या कहा फिर से समझना बच्चों। Here the balancing steps are more or less the same. Difference is that in the first method, oxidation number method, we were using the whole reaction. In this method, ion electron method या half reaction method अगर मैं बोलूं तो आपको सेपरेट कर लेना है, उनको रिडक्शन पार्ट और ऑक्सीडेशन पार्ट को सेपरेट कर लेना है, ठीक है। तो यहां पर आप मार्क कर लो ion electron method, half reaction method. In this method two halves of the equation are balanced separately. सिर्फ ये इतना सिंपल सा मार्क कर लो। अभी स्टेप नंबर 1 क्या है, पहला write unbalanced equation, assign oxidation number, बाकी सारे फैक्टर्स जैसा मैंने कहा वो सेम है। असाइन करो oxidation number, okay. Divide the equation into two halves, that is fine.
एक हाफ में ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ रहा है, दूसरे में कम हो रहा है। Then you have write the two halves separately, ये पहले ही कर लिया हमने फर्स्ट स्टेप में, ठीक है। स्टेप टू देखो, balance everything except hydrogen oxygen, क्या ये सेम रहा है कि नहीं? आप बोलेंगे हाँ। ईच हाफ में बैलेंस ऑक्सीजन हाइड्रोजन, ठीक है, और ऑक्सीजन को बैलेंस करो बाय एडिंग एच टू ओ, क्या ये सेम है बच्चों? बोलो हाँ कि ना? कुछ नया आया? There is nothing new here, है ना। बैलेंस एच कैसे? बाय एडिंग एच प्लस, ठीक है। Balance the charges, now this is new, क्यों? यहां पर चार्जेस को, वहां पे मैंने क्या सिखाया था आपको, चार्जेस अपने आप बैलेंस हो जाएंगे, you balance everything else charges will be compensated, ये कहा था मैंने, राइट। चार्जेस के लिए अलग से कुछ नहीं किया था हमने वहां पे, याद है सबको। अब यहां पर वो बोलता है बच्चों, यहां पर वो बोलता है कि भाई चार्जेस को बैलेंस करने के लिए आपको इलेक्ट्रॉन्स सेपरेटली ऐड करने पड़ेंगे। कैसे? देखो, balance the charges by adding electrons to the right side of oxidation equation and left side of reduction equation. यहां पे थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगता है ये सेंटेंस पढ़ने में कुछ बच्चों को, जरा समझते हैं क्या बोल रहा है वो, हम्म, ध्यान से सुनना, जस्ट वन सेक। हाँ, तो वो बोल रहा है कि ऑक्सीडेशन वाले हाफ इक्वेशन में आप इलेक्ट्रॉन्स को राइट साइड पे ऐड करेंगे और रिडक्शन वाले हाफ इक्वेशन में आप इलेक्ट्रॉन्स को लेफ्ट साइड पे ऐड करेंगे। इसका मतलब क्या है जरा समझो। सपोज मुझे सोडियम का ऑक्सीडेशन लिखने का है तो मैं ऐसा लिखता हूं, Na gives Na plus plus electron, agreed? Yes. And अगर मुझे क्लोरीन का रिडक्शन लिखना है तो मैं ऐसा लिखता हूं, chlorine plus electron gives Cl minus. तो जब मैं रिडक्शन लिख रहा हूं तो एरो के पहले इलेक्ट्रॉन आया है, जब मैं ऑक्सीडेशन लिख रहा हूं तो एरो के बाद में यानी कि राइट साइड पे इलेक्ट्रॉन आया है, राइट। तो ऑक्सीडेशन में क्या होता है कि भाई इक्वेशन के राइट साइड में आता है इलेक्ट्रॉन, सही बात है, हेंस प्रूफ्ड है कि नहीं। और रिडक्शन में क्या होता है, हमेशा इक्वेशन के लेफ्ट साइड पे आता है, सही बात है ये बच्चों, समझ में आ रही बात है ना। That is why they have mentioned कि ऑक्सीडेशन में राइट साइड पे इलेक्ट्रॉन ऐड करना और रिडक्शन में लेफ्ट साइड पे इलेक्ट्रॉन ऐड करना, ठीक है। आप बोलोगे सही है। Step five, multiply the equation by suitable factors to equalize the number of electrons. अच्छा, आपने नोटिस किया यहां पर ऑक्सीडेशन नंबर को बैलेंस करने वाला फंडा नहीं बोला उन्होंने, बोला क्या?
चेक करना। तो आई होप ये आपको समरी सब बच्चों को समझ में आया होगा, इससे एक लाइन समझ में आई होगी कि पहला वाला जो मेथड था ना उसमें उसने बोला भाई तुम ऑक्सीडेशन नंबर बैलेंस कर लो दोनों साइड के, चार्जेस अपने आप सेटल हो जाएँगे। हाँ, यहाँ पर उल्टा नहीं हो गया, यहाँ पे वो बोल रहा है focus on balancing the electrons, the charges, oxidation number अपने आप सेटल हो जाएगा। क्या ये बात समझ में आ रही है? स्पेसिफिकली मेंशन नहीं कि ऑक्सीडेशन नंबर को बैलेंस करना है, है ना बच्चों? अच्छा, then you have add the two half equations and cancel the number of electrons. इसका मतलब ये, अब एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से, सीईटी वाले पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान से सुनना, इसका मतलब ये कि फाइनल इक्वेशन में इलेक्ट्रॉन दिखने चाहिए क्या, यस और नो? अगर वो क्लियरली बोल रहा है कि कैंसल द इलेक्ट्रॉन्स, तो फाइनल बैलेंस इक्वेशन में इलेक्ट्रॉन्स दिखने चाहिए कि नहीं दिखने चाहिए? बिल्कुल नहीं दिखने चाहिए, है ना? ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। फाइनल बैलेंस इक्वेशन में आपको ऐसे फ्री इलेक्ट्रॉन यहाँ वहाँ नहीं दिखने चाहिए। फाइनल बैलेंस इक्वेशन में the electron numbers on either side have to be cancelled out. Yes बच्चों, right, okay. Six step, if it is in basic medium, if it is in basic medium then वही लॉजिक सेम वाला, कौन सा, ऐड OH माइनस कितने, जितने नंबर ऑफ H प्लस आपने डाले थे उतने OH माइनस लगा दो, then H plus OH minus same side के हैं उनको कंबाइन करके वाटर बना दो, एंड लास्ट वाला इज चेक, लास्ट वाला इज सबसे इजी, हमेशा चेक करो, खत्म। क्लियर हो गई बात? Yes. So steps are simple and straightforward. Let's take an example and start applying the steps. ये रहा आपका question. It's saying balance the following equation in acidic medium by half electron, half reaction method. ठीक है, ये क्वेश्चन दिया है और आपको बोला है कि भाई आयन इलेक्ट्रॉन मेथड या हाफ इलेक्ट्रॉन, हाफ रिएक्शन मेथड से आप इसको बैलेंस करोगे इन एसिडिक मीडियम। बच्चों चलो स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें, राइट। स्टेप नंबर वन क्या बोलता है बताओ, अभी किया आपने। सबसे पहले आप, हाँ, सबसे पहले आप ऑक्सीडेशन और रिडक्शन के रिएक्शंस को अलग करोगे। अच्छा, कैसे आप अलग करोगे? ऑब्वियसली आपको पहले ऑक्सीडेशन नंबर असाइन करना पड़ेगा तो पता चलेगा ना कौन ऑक्सीडाइज हो रहा है कौन रिड्यूस हो रहा है। तो फर्स्ट स्टेप में ही एक्चुअली अगर आप देखोगे बच्चों तो आपको first step is consisting of two different parts. Part one is where you will assign the oxidation number, part two is where you will separate the equations. तो पहले आपने ये किया, M N two plus C L O three minus gives M N O two plus C L O two, ठीक है, ये आपने कर दिया। अब क्या करना है, पहले ऑक्सीडेशन नंबर असाइन कर लेना है। मैंगनीज टू प्लस का कितना है, ऑब्वियसली प्लस टू, यहां पे ऊपर लिखा हुआ है, चेक कर लो। C L O three minus में ऑक्सीजन का कितना होगा, माइनस टू, तो क्लोरीन का कितना होगा, चेक करो, प्लस फाइव, ठीक है। ये तो I am, I am pretty sure सब बच्चों को अभी बहुत इजीली निकालने आता है, जिनको नहीं आता उनके लिए बता दूं। ऐसे होगा, chlorine plus three times oxygen, मतलब तीन बार minus two equal to minus one, ये ऊपर है minus one equal to minus one, है ना, तो यहां पर ऐसा हो जाएगा plus five. Okay, M N O two में कितना है बच्चों, ऑक्सीजन माइनस टू ही रहेगा तो प्लस फोर हो गया, और क्लोरीन यहां पर कितना हुआ, माइनस टू था तो प्लस फोर हो गया। यानी कि, यानी कि क्लोरीन प्लस फाइव से प्लस फोर गया और मैंगनीज प्लस टू से प्लस फोर गया, तो कौन बढ़ा, कौन रिड्यूस हुआ, कौन कम हुआ? मैंगनीज का ऑक्सीडेशन नंबर बच्चों इंक्रीज हुआ, करेक्ट बोल रहा हूं, मैंगनीज का ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज हुआ, प्लस टू से प्लस फोर गया, आप बोलोगे हाँ बरोबर है, और क्लोरीन का प्लस फाइव से प्लस फोर गया, यानी कि इस तरह से आप मेंशन करो कि मैंगनीज जो है उसमें इजाफा हुआ, यानी कि इंक्रीज हुआ, राइट, और क्लोरीन जो है उसमें रिड-, कम हुआ, मतलब कि माइनस एक कम हो गया। क्या मुझे ये एक्चुअली बैलेंस करने की जरूरत है फिलहाल? फिर से देख लेना, नहीं फिलहाल नहीं, ठीक है, स्पेसिफिकली मेंशन्ड है, फिलहाल नहीं है। अच्छा, तो मैंने सिंपल किया, पहले देख लिया कि भाई ऑक्सीडाइज कौन हुआ है, रिड्यूस कौन हुआ है, तो क्लियर हो गया मेरे दिमाग में कि मैंगनीज ऑक्सीडाइज हुआ है और क्लोरीन रिड्यूस हुआ है। आप बोलोगे ठीक है, perfect, yes. Now I will separate them into oxidation half reaction and reduction half reaction. क्या ये समझ पा रहे हैं आप बच्चों, है ना? Oxidation half and reduction half. कौन ऑक्सीडाइज हुआ था? तो आप बोलेंगे मैंगनीज ऑक्सीडाइज हुआ था। तो मैंगनीज कैसे ऑक्सीडाइज हुआ था भाई? Mn2 had become MnO2, correct? देख लो, Mn2 plus का MnO2 बना था। आप बोलोगे ठीक है, ये ऑक्सीडेशन हो रहा है। रिडक्शन में क्या हो रहा था? आप बोलोगे sir ClO3 minus, ClO3 minus का ClO2 बना था, है कि नहीं? बोलेंगे हाँ, ये रिडक्शन हुआ। ठीक है, एवरीबॉडी क्लियर ऑन दिस? अब हम लोग जो हमारे नॉर्मल स्टेप्स है उस पे आ जाते हैं। ठीक है, तो अब ये दो रिएक्शंस हो गए। अब हर रिएक्शन में दो स्टेप्स, दो, अ, ये लिखने पड़ेंगे, अ, सॉरी, हर स्टेप में दो रिएक्शंस लिखने पड़ेंगे। ठीक है, पहले वाले में क्या बोला, balance everything except hydrogen oxygen. ठीक है, और उसी स्टेप में डाल दिया ना, उसी स्टेप में उन्होंने डाल दिया। ठीक है, आपने स्टेप टू की जगह अगर स्टेप थ्री में भी ऑक्सीजन को बैलेंस करके लिख दिया तो कोई बहुत बड़ा ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी। ठीक है, that is fine, don't worry about the number of the, कि सेकेंड नहीं थर्ड में करना था, ऐसा कुछ नहीं है। बैलेंसिंग का सीक्वेंस बस मेंटेन करके रखो। यहाँ पर मैंगनीज देख लो बच्चों, यहाँ पे मैंगनीज एक था, यहाँ पे भी एक था, तो मैंगनीज का तो टेंशन नहीं है। ऑक्सीजन ये बाजू दो ऑक्सीजन थे, ये बाजू जीरो थे, तो क्या करना है मैंने, M N two plus plus two H two O gives M N O two. Everybody with me so far on this? Yes, M N O two, सीधा, कोई टेंशन नहीं। ठीक है, व्हाट अबाउट हियर, यहां पर तीन ऑक्सीजन, यहां पे दो ऑक्सीजन, तो C L O three minus gives C L O two gives C L O two plus H two O. Agreed? Yes, okay. What about step number three? What step number three? देख लो जरा, हाइड्रोजन ऐड कर लेना है। अब बोलेंगे ठीक है, कैसे? देखो, तो आप बोलेंगे एम एन, मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूं, बोलेंगे ये रहा हमारा ओरिजिनल इक्वेशन। अब इसमें हाइड्रोजन कहां पे करना है, देखो यहां पे टू टू जा फोर, चार हाइड्रोजन थे, तो राइट साइड पे क्या करेंगे, four H plus. Everybody clear on this बच्चों? सिंपल, ओके। तो सेम वे यहां पे भी करेंगे, काफी इजी लग रहा होगा वैसे ये। हम्म। यहां पे दो हाइड्रोजन थे तो यहां पे क्या करेंगे, टू एच प्लस। क्लियर? तो ऑक्सीजन बैलेंस हो गया, हाइड्रोजन बैलेंस हो गया, बाकी सारे एटम भी बैलेंस्ड ऑलरेडी थे। Now remember this, what did I say? Oxidation वाले में इलेक्ट्रॉन किस तरफ जाएगा?
राइट साइड आपको मेरा उल्टा हाथ दिख रहा है क्या? आप मेरे को सामने के कैमरा में देख रहे हो? हाँ, ध्यान ध्यान देना, नहीं तो बच्चे कंफ्यूज जाते हैं। मैं सिर्फ राइट बोलूँगा, ठीक है? हाँ ठीक है। So you all will feel I am writing with my left hand, I am I am a right handed person. हाँ चलो, सो देखना कि आपके पास, आ, आपके ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन में चार्जेस को कैसे बैलेंस करना है। इवन इफ यू डोंट रट्टा मारो कि अच्छा ऑक्सीडेशन में राइट और रिडक्शन में लेफ्ट पे डालना है, if you, even if you don't do that, you can at least just look at the charges and balance. Can you do that at least? Everybody check. Oxidation वाले रिएक्शन में, मैंगनीज वाले में, जस्ट वन सेक बच्चों, हाँ, ऑक्सीडेशन वाले में, मैंगनीज वाले में इक्वेशन को ध्यान से देखो तो यहाँ पर आपको प्लस टू चार्ज दिख रहा है ओवरऑल, और यहाँ पे आपको चार फोर प्लस चार्ज दिख रहा है। तो क्या करना है, दो इलेक्ट्रॉन राइट साइड पे डालूँगा तो plus four minus two overall two plus, यानी कि बैलेंस हो गया, करेक्ट। तो क्या मुझे ऐसे रटने की जरूरत थी क्या कि नहीं भाई, मतलब कि इसमें राइट इसमें लेफ्ट? नहीं, आप सिर्फ देख के बैलेंस कर लो, ठीक है। तो please don't stress yourself with trying to learn, uh, कि अच्छा कौन सा वाला किस साइड है। Just remember you have to balance the charges. दो इलेक्ट्रॉन कर दिया, दो साइड पे बैलेंस हो गया। आई एम प्रीटी श्योर सबको ये समझ में आया होगा बहुत इजीली। चलो आगे देखें, बढ़िया। यहां पर क्या है, रिडक्शन में क्या हो रहा है देखो, लेफ्ट साइड पे वन माइनस है और टू प्लस है ओवरऑल, है ना बच्चों। तो क्या हो रहा है, टोटल चार्ज, टोटल चार्ज कितना हो रहा है, एक माइनस है, टू प्लस है, ओवरऑल कितना हुआ, प्लस वन। तो इलेक्ट्रॉन्स, तो ध्यान से देख लो फिर से एक बार बच्चों, अगर मुझे सिर्फ इस इंडिविजुअल रिएक्शन को, इस, इस क्लोरीन वाले रिडक्शन वाले हाफ को अकेले के चार्जेस को बैलेंस करना होता तो मैं यहां पे एक इलेक्ट्रॉन लिखता और मेरा काम हो जाता, खत्म, डन। लेकिन मेरे पास यहां पर दो इलेक्ट्रॉन थे राइट साइड पे, तो यहां भी दो होने चाहिए। क्या अग्री करते हो इस बात से? और इसको दो करने के लिए क्या करना पड़ेगा, the entire equation has to be multiplied by two. Oxidation number भी अपने आप बैलेंस हो गया। The entire equation, I am saying entire, of course, so which means that this will also become, everything will become two. Two C L O three plus four H plus plus two electron gives two C L O two plus two H two. क्या ये बात समझ में आई?
तो स्टेप नंबर फोर में आपने क्या किया, इंडिविजुअली आपने रिएक्शंस को बैलेंस कर लिया। स्टेप नंबर फाइव में जो मल्टीप्लिकेशन फैक्टर था वो करना है। तो स्टेप नंबर फाइव में ऑक्सीडेशन वाले का तो कोई मल्टीप्लिकेशन फैक्टर नहीं है, दो इलेक्ट्रॉन लिखे, बैलेंस हो गया, करेक्ट। राइट वाले को क्या करना पड़ेगा, रिडक्शन वाले को बताओ, मल्टीप्लाई बाय टू करेंगे। तो यहां पर मेंशन कर दो ताकि कोई कंफ्यूजन रहे ही नहीं। क्या करेंगे मेंशन बच्चों, you write multiplying by two to equalize the electrons, ऐसे मेंशन करो, टू इक्वलाइज द इलेक्ट्रॉन्स। ये आपका स्टेप नंबर क्या है, फाइव है, ठीक है बच्चों। क्योंकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैंसिल होने चाहिए तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इक्वल होंगे। इसका मतलब कि ये ऐसा आएगा टू, ये आएगा फोर, टू एंड टू। हमने सेम ऑब्वियसली जो लिखा था वही लिखा है, सिर्फ उसका स्टेप जो है फोर की जगह भी फाइव में लिख दिया, ठीक है बच्चों। Yes, and last is simple of course. What you have to do is again now add the two equations and cancel out the electrons. अगर ये बेसिक मीडियम होता तो फिर आप बाकी वो भी तामझाम करते, कौन सा वाला, OH माइनस वाला, वो भी करेंगे अभी। हम्म, हाँ, अभी वापस ऐड करो, adding the two equations, adding, adding oxidation half and reduction half equations together. तो ऐसे आएगा Mn2 plus plus two H two O. अच्छा, एडिंग के वक्त <laughs> प्लीज ध्यान देना, एडिंग के वक्त लेफ्ट और लेफ्ट पूरा एक बाजू, राइट और राइट पूरा एक बाजू, हाँ प्लीज रिमेंबर दैट, ठीक है। दोनों इक्वेशन का ये जो है ना लेफ्ट वाला और ये पूरा लेफ्ट वाला, ये एक साइड आ जाएगा और ये राइट साइड का ये एक और आर एच एस ये पूरा एक बाजू आ जाएगा। प्लीज ये बात को समझना, इसमें गड़बड़ नहीं करना, बहुत बेसिक चीज बता रहा हूं, ठीक है। तो M N two plus plus two H two O plus two C L O three minus plus four H plus plus two electron, ये पूरा लेफ्ट साइड का रख दिया, क्लियर। अभी राइट साइड का लिखो, क्या है? MnO2 plus four H plus plus two electron plus two C L O two plus two H two O. Clear है बच्चों? अभी लेफ्ट और राइट पे आपको दो इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन दिख रहे होंगे, उनको पहले कैंसिल कर दो, ठीक है। यहाँ पे टू एच टू ओ है, यहाँ पे टू एच टू ओ है, कैंसिल कर दो। यहाँ पे फोर एच प्लस है, यहाँ पे फोर एच प्लस है, अपोजिट साइड्स पे है ना, कैंसिल, करेक्ट। तो ओवरऑल हमारा बैलेंस्ड इक्वेशन कैसा दिखा? ओवरऑल बैलेंस्ड इक्वेशन हुआ M N two plus plus two C L O three minus, जो बचा वो लिख दो, gives MnO2 plus 2ClO2. Check. This is the final balance equation. And when you write the final balance equation, जो भी चार्ज्ड पार्टिकल है उनको क्या लिखना है? चार्ज्ड है या सॉल्ट्स हैं उनको एक्वस फॉर्म में लिखना है, ये तो ऑब्वियस है, सबको मालूम है। तो लास्ट वाले में क्या करेंगे, इसको एक्वस, ऑब्वियसली चार्ज्ड है, एक्वस आयन्स फॉर्म है या सॉल्ट के डेरिवेटिव है ये, और MnO2 solid, right. ये आपका फाइनल बैलेंस इक्वेशन है। अगर बेसिक मीडियम होता तो आप लोग OH ऐड करते, राइट। और एक अभी अनसॉल्व्ड एग्जांपल में से करते हैं। They've asked you to balance this by ion electron method, ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं बैलेंस बाय, ये आपके text book के एक्सरसाइज में से क्वेश्चन है, balance by half reaction method in basic medium, है ना। Okay, so BiOH thrice plus SNO2 gives SNO3 plus Bi solid. ये आपका ओरिजिनल इक्वेशन है। चलो फटाफट steps wise, step wise follow करेंगे, अब थोड़ा स्पीड बढ़ा के करेंगे। क्या पहले मैं एज इट इज इक्वेशन लिखा, मैं वो सॉलिड लिक्विड वो सब नहीं लिख रहा हूं, वो आप लिख सकते हो खुद से, दैट इज बकवास। अंडरस्टूड है कि जिसमें चार्जेस है उसमें एक्वस लिखना होगा। ये ओरिजिनल इक्वेशन। सबसे पहला स्टेप क्या करेंगे, चलो बताओ जल्दी जल्दी। पहला स्टेप, सबसे पहले ऑक्सीडेशन नंबर असाइन कर दो। बिस्मथ का कितना है?
बिस्मथ का है प्लस थ्री, क्योंकि OH is minus one, ये पिछली बार भी समझाया था, याद कर लेना। OH is technically minus one. अगर आपको शौक है कि आप OH को अलग-अलग लिखो तो that is also fine, no problem. आप ऑक्सीजन को माइनस टू, हाइड्रोजन को प्लस वन लिखोगे बच्चों तो भी वो सेप-, अ, मतलब दोनों सेपरेटली भी लिखोगे तो भी ओवरऑल माइनस वन ही आने वाला है, ठीक है। उसको मैंने लिखा। टिन, अब देखो oxygen will be minus two, तो tin will become here, tin कितना हो जाएगा अभी माइनस टू, टू और ये तो प्लस टू हो जाएगा ओवरऑल, ध्यान से देख लेना। यहाँ पे कितना होगा, ऑक्सीजन माइनस टू है तो टिन कितना आएगा बच्चों, प्लस, प्लस फोर। और बिस्मथ यहाँ पर एलिमेंटल फॉर्म में, एलिमेंटल फॉर्म के लिए सबसे पहला रूल ऑक्सीडेशन नंबर का क्या था, कोई भी चीज एलिमेंटल फॉर्म में है तो जीरो, नॉर्मल एलिमेंटल फॉर्म में जीरो, ठीक है। आप ऐसा भी सोच सकते हो कि इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं लिखा हुआ तो जीरो, ऐसा भी सोच सकते थे, फाइन राइट। तो ये हो गया। अच्छा, तो इससे क्या समझ में आया कि भाई bismuth went from, bismuth went from plus three to zero बच्चों, तो क्या हुआ, ऑक्सीडेशन नंबर कम हो गया उसका। And tin went from plus two to plus four. अभी एकदम कुछ ज्यादा ही सिंपल लग रहा होगा सब बच्चों को, ठीक है। चलो जल्दी जल्दी लिखो। बिस्मथ का माइनस थ्री हुआ, टिन का प्लस टू हो गया, ठीक है भाई। तो रिड्यूस कौन हुआ, रिड्यूस कौन हुआ, अब बोलोगे सर बिस्मथ हुआ, है ना। बिस्मथ की किस्मत में रिड्यूस होना हुआ लिखा था। ये गंदा जोक मारे बिना मेरा सुबह कहाँ जल्दी ठीक होता है, है ना। तो bismuth has become reduced and, uh, tin oxide has become oxidise basically, है ना। ऐसे ऐसे देखो, there are many ways of looking at this. किसी बच्चे को अगर ये वाला ऐसा पार्ट समझता है कि अच्छा इसमें दो ऑक्सीजन थे, इसमें तीन ऑक्सीजन थे, भाई ऑक्सीजन ऐड किया है तो ऑक्सीडाइज ही हो रहा है ना। तो पहली सिंपल डेफिनेशन के हिसाब से देख लो या आप ऑक्सीडेशन नंबर के हिसाब से देख लो, सब आपको फंडा सेम ही प-, जो ये है एक्सप्लेनेशन है वो सेम मिलेगा कि भाई ऑक्सीडाइज हो रहा है। आई होप ये समझ में आ रही होगी बातें। स्टेप टू में क्या करेंगे, अच्छा सो स्टेप वन में ही हमने ऑक्सीडेशन हाफ और रिडक्शन हाफ को सेपरेट कर दिया। चलो जल्दी जल्दी कर लो, ऑक्सीडेशन हाफ और रिडक्शन हाफ बच्चों, है ना। चलो क्या होगा देखो ऑक्सीडेशन हाफ में बताओ। हाँ, tin S N O two two minus has become SNO3 2 minus. Agreed? Reduction half में क्या हुआ है? BiOH thrice has become Bi, है ना, ये हो गया, ये रिडक्शन हाफ हो गया। तो यहाँ तक तो हमारा हो गया step number 1। What about step number 2? चलो क्या है स्टेप नंबर 2 में? पहले सारे एटम्स को बैलेंस कर लें, पहले एटम्स को देख लेंगे। अच्छा तो एटम देखेंगे तो अच्छा भाई यहाँ पे टीन एक है, टीन एक है, कोई टेंशन नहीं, चलो ठीक है। ऑक्सीजन को भी लगे हाथ बैलेंस कर लेते हैं, यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 3 है, क्या होगा? लेफ्ट साइड पे एक वाटर मॉलिक्यूल ऐड हो जाएगा, 2 माइनस। ठीक है, प्रेजेंटेशन पे थोड़ा फोकस करना, देखो नीट एंड क्लीन दिखना चाहिए। जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ आपको सब कुछ क्लियरली दिख रहा है ना, तो वैसे ही आपके बुक में भी क्लियरली लिखा होना चाहिए, खिचड़ी नहीं करनी, कैंसिलेशन नहीं करनी है। I know I have the advantage of having a digital this thing, I can always erase and write, but you have to be that perfect for your presentation to be nice. चलो BiOH थ्राइस में कितने ऑक्सीजन? 3, तो राइट साइड पे कितने वाटर मॉलिक्यूल? 3H2। काफी सिंपल। अब इसमें है ना, I know कि बहुत सारे बच्चे ये सोच रहे होंगे सर लगे हाथ हाइड्रोजन भी कर देते हैं। हाँ हाँ, वो अगले स्टेप में आएगा, हम्म? अगले स्टेप में आएगा, चिंता मत करो, ठीक है। तो ये हुआ हमारा, अ, ऑक्सीजन का बैलेंसिंग, और बाकी, बाकी एटम्स तो सेम, मतलब सेम ऑलरेडी बैलेंस थे, कोई टेंशन नहीं है। What about next step, step number 3, बताओ क्या करना है? हाइड्रोजन को बैलेंस करना है, तो ये वाला एज इट इज लिख देता हूँ, और लेफ्ट साइड पे अब मेरे पास 4 हाइड्रोजन थे और राइट साइड पे एक भी नहीं था, तो क्या करेंगे, राइट साइड पे I will write four H plus. Agreed, balance हो गया हाइड्रोजन। और यहां पर ध्यान से देखना कितने लेफ्ट साइड पे कितने हाइड्रोजन दिख रहे हैं, 3, राइट पे कितने दिख रहे हैं, दिख रहे हैं थ्री टू जा सिक्स, तो लेफ्ट पे क्या करूं, three H plus. Everybody yes और नो, परफेक्ट। <clears throat> तो लेफ्ट साइड पे एक ऑक्सीजन का फर्क था तो एक H टू ओ ऐड किया था, और राइट साइड पे तीन ऑक्सीजन का डिफरेंस था तो तीन एच टू ओ ऐड किया था। फिर देन हाइड्रोजन में यहाँ पे दो तो टू एच प्लस, यहाँ पे तीन तो three H plus. Clear? Step number four क्या रहेगा? स्टेप नंबर फोर में main step, main step, step number four क्या रहेगा? Balance the charges by adding suitable number of electrons. Step number four. <clears throat> अभी स्टेप नंबर फोर में पहले चार्जेस चेक करो कितने दोनों साइड पे। लेफ्ट साइड पे, लेफ्ट साइड पे S N O two two minus है और राइट साइड पे S N O three two minus plus two H plus, मतलब कितने दो पॉजिटिव चार्ज एक्स्ट्रा पड़े हुए, क्योंकि अगर टू माइनस टू माइनस देखूं तो टू एक्स्ट्रा प्लस चार्ज है, ओवरऑल जीरो है, लेफ्ट साइड पे दो माइनस है, तो यानी कि राइट साइड पे अगर मैं दो इलेक्ट्रॉन ऐड कर दूं तो ओवरऑल अब दोनों साइड टू माइनस हो गया। बोलो हाँ कि ना? जिनको नहीं समझा उनके लिए बता दूं, ये टू माइनस और ये टू माइनस बैलेंस हुआ क्योंकि ये टू प्लस और टू माइनस तो बैलेंस ऑलरेडी है, तो ओवरऑल दोनों साइड पे चार्ज इक्वल हो गए। अच्छा प्लीज अंडरस्टैंड, बहुत सारे बच्चों के दिमाग में ये कॉन्सेप्ट है चार्ज इक्वल मतलब चार्ज जीरो, नहीं भाई, चार्ज इक्वल मतलब एक्चुअली चार्ज इक्वल, यहाँ पे माइनस दो है तो यहाँ पे भी माइनस दो है। That is what the meaning is. I hope you are getting that. अच्छा, what about here in the reduction half of the equation बच्चों, क्या चार्जेस दिख रहे हैं आपको? राइट साइड पे तो ओवरऑल ऑलरेडी जीरो है, बिस्मथ का भी जीरो था, वाटर का भी जीरो था। लेफ्ट साइड पे आपको three plus three H plus है ना, तीन into plus one, three plus charge दिख रहा है, मतलब एक्चुअली ऐड कितने करने हैं इलेक्ट्रॉन? तीन इलेक्ट्रॉन ऐड करने तो दोनों साइड जीरो जीरो हो गया, बरोबर बोल रहा हूं? अब आता है स्टेप नंबर फाइव, जहां पर अच्छा क्या यहां पे इलेक्ट्रॉन नंबर इक्वल है? नहीं, नहीं इक्वल नहीं है। क्यों? क्योंकि यहां पे टू इलेक्ट्रॉन्स है, यहां पे थ्री इलेक्ट्रॉन्स है। Obviously two is not equal to three, thank God everybody knows that. So equalise कैसे करेंगे? छह इलेक्ट्रॉन करने पड़ेंगे, बोलो हाँ कि ना? टू एंड थ्री का तो इक्वलाइज करना है तो सिक्स इलेक्ट्रॉन्स करना पड़ेगा। And what will you do to make it six electrons बच्चों? You will multiply this equation by oxidation number वाले, ऑक्सीडेशन वाले इक्वेशन को आप तीन से मल्टीप्लाई करेंगे और रिडक्शन वाले इक्वेशन को आप टू से मल्टीप्लाई करेंगे, तो क्या होगा, पूरे के पूरा सिक्स इलेक्ट्रॉन सिस्टम बन जाएगा। तो यहां लिख दो क्या, मल्टीप्लाइंग मल्टीप्लाइंग, हाँ ये स्टेप नंबर 5 है आपका बच्चों, स्टेप 5 हो गया। Multiplying by 3, multiplying by 3 to equalise the electrons. और यहां क्या लिखेंगे? Multiplying by 2 to equalise the electrons. क्या ये भेजे में चला गया सबके? चलो फटाफट लिखो, अभी इसको मल्टीप्लाई कर लो। चलो तो यहाँ पे ये 2 इलेक्ट्रॉन्स है, ये 2 हाइड्रोजन है, क्या आएगा? 3 times of SNO2 plus 3 times of water gives 3 times of this plus 6 times of this plus 6 times of electrons. Already 2H plus था, याद कर लेना। Same way 2 times of this plus H plus कितना हो जाएगा? 6H plus plus 6 times of electrons और 6 moles of electrons gives 2Bi plus कितना water? 6 moles of water, 6H2. Clear है यहां तक हो गया प्रॉपर? कोई डाउट किसी को? क्या किया? तो पहले हम लोग इक्वेशंस को ऐड कर लेते हैं नेक्स्ट स्टेप में, हमारे स्टेप नंबर 6 में, और फिर उसके बाद बेसिक मीडियम का OH वाला देखेंगे। अगर हमारे पास H प्लस बचता है तो, वैसे चांसेस लग रहे हैं यहाँ पे H प्लस बचने के इक्वेशन को देख के, तो यहाँ पर लिखो, मेंशन करो adding oxidation and reduction halves equations together, adding the equations together and अच्छा if you want you can write adding the equations together and cancelling out the electrons, सब लिख सकते हो, that is fine. हम्म, ठीक है, तो 3 times of SNO2 2 minus plus 3H2O plus 2 times of BiOH thrice plus 6H plus plus 6 electrons. ये पूरा लेफ्ट साइड का हो गया बच्चों। अब आते हैं राइट साइड पे, gives 3SNO3 2 minus plus 6H plus plus 6 electrons plus 2Bi plus 6H2O. Agreed?
Okay, now what will happen? 6H plus, 6H plus cancel, 6 electron, 6 electron cancel, 6 water और 3 पूरा वाटर कैंसल, यहाँ पे कितना बचा? 3। क्लियर? तो in short overall H plus बचा ही नहीं, तो बेसिक मीडियम वाला फंडा हमारा यूज करने को मौका मिलेगा क्या यहाँ पे? You won't get a chance to use it. Why? Because H plus अगर बचता तो आप करस्पॉन्डिंगली OH माइनस दोनों साइड पे ऐड कर लेते, है ना? तो यहाँ तो नहीं बच रहा। Anyway, so final equation will become 3, तो स्टेप सेवन, स्टेप 7 में फाइनल इक्वेशन है ना, three S N O two two minus. अब इसमें प्रॉपर आप लिखो वो एक्वेस वगैरह वो सब नाटक जो है वो लिख लेना, ठीक है। Plus two B I O H thrice gives, हाँ ओके कैंसिल आउट हो गया, बाकी सब yes, two S N O three two minus plus two B I plus three, three है, अच्छा हाँ थ्री है, three S N O two, S N O three two minus plus two B I plus three H two O. ये आपका फाइनल बैलेंस इक्वेशन है। ऑब्वियसली यहाँ पे आएगा aqueous, this is solid, this is liquid वगैरह। ठीक है बच्चों, हर एक टाइप का हमने अभी कवर कर लिया कि आपको ऑक्सीडेशन नंबर या आयन इलेक्ट्रॉन मेथड दिया है या एसिडिक मीडियम दिया है या बेसिक मीडियम दिया है, तो उसके आपको रिएक्शंस बैलेंस किस तरह से करने, right. Uh, again understand this please, these are topics of class 11। तो अगर हम लोग एमसीक्यू की बात कर रहे हैं, आप अगर सीईटी पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हो इसको, uh, या इवन जो बच्चे जेई पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, जो भी है, तो उसमें आपको इसके कॉन्सेप्ट्स लर्न करने, इसके स्टेप्स रट्टा नहीं मारने, ठीक है, और पूरे पूरे आंसर लिखने की प्रैक्टिस आपको एमसीक्यूज के लिए नहीं होनी चाहिए। आपकी जो कॉलेज की एग्जाम होगी क्लास 11 की, उसमें ये चैप्टर जब आएगा तब आपको बैलेंसिंग के लिए देंगे। सो, किसी भी चैप्टर के ऊपर टाइम उतना डेडिकेट करो जितनी उस चैप्टर की वैल्यूएशन है, जितना उसका वेटेज है। ये टॉपिक आपके 11th के कॉलेज के थियरी पेपर के लिए ठीक है, बट ऐसा नहीं कि आप 10 दिन लगा के इस चैप्टर को पूरा परफेक्शन की तरह कर रहे हो, कोई मतलब नहीं है, उसके ऊपर टाइम वेस्ट नहीं करना। आई होप ये बात समझ में आ रही है। उससे अच्छा ऑर्गेनिक CHEMISTRY के प्रैक्टिस और स्ट्रक्चर्स पे ज़्यादा टाइम लगाओ, ज़्यादा मेहनत करो, क्योंकि वो आपको लॉन्ग टर्म में 12th में भी काम आने वाला है और आपके एंट्रेंस में भी काम आने वाला है, ठीक है। और जो बच्चे एंट्रेंस नहीं दे रहे हैं, जैसे आर्किटेक्चर है या आप boards दे रहे हो या जो भी है, तो वो तो आप ये चैप्टर को समझ लो और बेसिक कर लो, बहुत है। कॉलेज के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ने का इसको ज़्यादा, इसके ऊपर ज़्यादा रिसर्च और पीएचडी करने की जरूरत नहीं है, प्लीज। हम्म?
चलो, तो यहाँ पे हमारा ये पार्ट तो खत्म हो गया कि भाई बैलेंसिंग कैसे करनी है। अब last part of the chapter है कि जहाँ पर इलेक्ट्रोड पोटेंशियल से इसको रिलेट करना है। अब पहले तो ये समझना पड़ेगा बहुत ही बेसिक लेवल से कि भाई एग्जैक्टली इलेक्ट्रोड होता क्या है, पहले तो ये समझना पड़ेगा। तो जब आप एक सेल यूज करते हो, जब आप एक सेल यूज करते हो तो उसमें दो इलेक्ट्रोड लगे होते हैं। एक सेल में क्या लगे होते हैं बच्चों? दो इलेक्ट्रोड लगे होते हैं। तो एक जो सेल है वो दो इलेक्ट्रोड से बनता है, तो electrode becomes part of cell, agreed, right? Okay, electrode becomes part of cell, पहली बात। अच्छा, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड, नेगेटिव इलेक्ट्रोड, ऐसे दो होंगे आपके पास, बोलोगे हाँ। What exactly is electrode potential? तो भाई एक इलेक्ट्रोड की पोटेंशियल होती है फॉर ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन, यानी कि सेल में कोई भी जो सेल आप यूज करो, जैसे आप पेंसिल सेल यूज करते हो आपके रिमोट में, या इवन आपके फोन की जो बैटरी है वो भी एक टाइप का सेल ही है। कोई भी चीज, जैसे ईयरफोन्स अगर मैं यूज कर रहा हूँ तो उसका जो चार्जर चार्ज है वो भी एक अंदर उसके बैटरी है, सेल है, जो भी है। इनमें फंडा क्या है, अंदर क्या हो रहा है, Redox रिएक्शन हो रहा है। अंदर क्या हो रहा है, Redox रिएक्शन हो रहा है, जिसकी वजह से आपको चार्ज मिल रहा है। जब सेल आप चार्ज कर रहे हो तब एक अलग टाइप का रिएक्शन होगा, यानी वो आपसे इलेक्ट्रिसिटी ले रहा है, और जब आप सेल को यूज कर रहे हो तो आपको इलेक्ट्रिसिटी दे रहा है, है ना। एक इलेक्ट्रोड जितनी इलेक्ट्रिक कैपेसिटी, जितनी इलेक्ट्रिसिटी की कैपेसिटी, जितना वोल्टेज आपको जनरेट करके देता है, वो उसका पोटेंशियल है। क्या मतलब समझ में आया आपको? इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल मतलब क्या? सपोज ये इलेक्ट्रोड है, ये आपको दो वोल्ट जनरेट करके, दो वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट करके दे रहा है, तो इसका पोटेंशियल कितना हुआ? टू वोल्ट्स। समझ में आई बात? सिंपल। पोटेंशियल मतलब क्या होता है इंग्लिश में? किसी चीज का पोटेंशियल कितना वो कर सकता है। जैसे आपको टीचर लोग बोलेंगे कि अच्छा भाई आपका पोटेंशियल है, आप नाइंटी ला सकते हो, पोटेंशियल है ना आप में, आपकी एबिलिटी है। वैसे ये भी है इलेक्ट्रोड की पोटेंशियल कि भाई ये तुमको दो वोल्ट दे सकता है। That is the idea. क्या ये बेसिक चीज, एकदम सिंपल चीज बच्चों को समझ में आ गई सबको? इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वर्ड का मतलब। अब यहाँ पे ये क्यों यूज कर रहा है ये कि भाई देखो, जो इलेक्ट्रोड, जो इलेक्ट्रोड रिडक्शन होगा, जिसपे, जिसपे रिडक्शन होगा वो कैथोड बनेगा, जिसपे ऑक्सीडेशन होगा वो एनोड बनेगा। तो यानी कि किसी इलेक्ट्रोड की रिडक्शन या ऑक्सीडेशन कराने की पोटेंशियल ये डिफाइन करेगी कि वो एनोड बनेगा कि कैथोड बनेगा, और इसीलिए उसको रेडॉक्स से आपने डायरेक्ट कोरिलेट किया है। हम्म, ऐसे देखना है। तो let us take example, let us take example. Simple method is to observe copper sulphate solution में जिंक का रॉड आप डिप कर दो, एक कंटेनर है, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन लिया, उसमें जिंक का एक रॉड लेके ऐसे डिप कर दिया आपने, तो कुछ ऐसा दिखेगा कंडीशन कि भाई एक बीकर है, उस बीकर में ब्लू कलर का आपका कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन है, आपने एक जिंक का रॉड लिया और उसके अंदर डिप कर दिया। क्या ये समझ में आ गई बात? इजी। अब सवाल ये है कौन ऑक्सीडाइज होगा कौन रिड्यूस होगा। क्वेश्चन सिंपल है, समझ में आया सबको? और इसी कंडीशन को हम लोग बेसिकली क्या बोलते हैं? Daniell cell. Daniell cell similar इसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है, ठीक है। डैनियल सेल यहां पे देखना आप क्या लिखेंगे, a combination of, combination of zinc and copper electrodes. Daniell cell आपको कोई पूछेगा तो आप क्या बोलेंगे बच्चों? It is a combination of zinc electrode and copper electrodes. How do you make an electrode? Simple रे बाबा, एक बीकर लेने का, उसमें सॉल्यूशन डालने का, उसके अंदर मेटल का रॉड डालने का, ये हो गया इलेक्ट्रोड। जिंक का इलेक्ट्रोड कैसे बनाएंगे? जिंक का सॉल्यूशन लेंगे, उसमें रॉड डालेंगे। कॉपर का इलेक्ट्रोड कैसे बनाएंगे? कॉपर का सॉल्यूशन लेंगे, उसमें रॉड डालेंगे। सिंपल, ठीक है। यहाँ पे उन्होंने सिर्फ आपको एग्जाम्पल के लिए ये बोला है ना, ठीक है, कि कॉपर के सॉल्यूशन में जिंक का रॉड। आइडियली क्या होना चाहिए? जिंक में जिंक, कॉपर में कॉपर। क्या ये बात समझ में आ रही है? जो मेटल है उसी के सॉल्ट का सॉल्यूशन होना चाहिए। तो ये हो गया जिंक का इलेक्ट्रोड, ये हो गया कॉपर का इलेक्ट्रोड। काफी इजी। बोलेंगे हाँ ठीक है। अब ये जो पूरा डिस्क्रिप्शन इन्होंने दिया ना, सॉल्ट ब्रिज, ये वो, ये हम लोग इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री नाम का क्लास 12 का चैप्टर, उसमें एकदम डिटेल में इसको एक एक वर्ड एक एक लाइन को पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसको अभी के लिए आप फिलहाल इग्नोर कर सकते हो। ट्वेल्थ में ये आपको मैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री वाले चैप्टर में ये सारी चीजें पूरा डैनियल सेल पे ऐसे पेजेस पेजेस लिखे हुए हैं, इनफैक्ट इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पे पूरे पूरे पेजेस लिखे हुए, वो हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। बिकॉज रेडॉक्स चैप्टर में अभी आपको क्लास 11 के जो लेवल है उसके ऊपर इतना ये समझ में नहीं आएगा, टू बी ऑनेस्ट। उसके लिए आपको फिजिक्स की थोड़ी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, करंट इलेक्ट्रिसिटी की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, सर्किट्स की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, बेसिक आइडिया है ना। तो जब आप लोग फिजिक्स में वो बेसिक्स पढ़ लोगे तो आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में मैं ये चैप्टर अच्छे से डिटेल में कराऊंगा। अभी के लिए आपको क्या करना है, जिस this part you can just either read और honestly you can ignore, that is fine, ठीक है बच्चों। That entire paragraph of standard electrode potential and all that, you can just either read it or you can completely ignore it, that is fine, no problem, क्योंकि ये अभी आपको समझेगा नहीं। कुछ बच्चे जो है, अगर आपने आईसीएसई या सीबीएसई वाला अगर टेंथ देखा होगा, किया होगा, तो उसमें आप लोगों को ये, अ, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज नाम का एक सीरीज पढ़ाया जाता है, वो भी I am not sure इस बार ऑनलाइन में कितना पढ़ाया गया है स्कूल में, नॉट श्योर ऑफ दैट। पर हाँ, ये टेंथ वाले जिन्होंने आईसीएसई सीबीएसई से किया है तो उनको पता रहेगा, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। As I mention electrochemistry chapter में बहुत ज़्यादा इन डेप्थ इसको अपन करने वाले हैं। फिलहाल के लिए you can ignore it conveniently, no problem. That is the last part that I wanted to you to just have an idea कि इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होती है, ओके, और डैनियल सेल किससे बनता है। डैनियल सेल जिंक और कॉपर के इलेक्ट्रोड्स के कॉम्बिनेशन से बनता है, राइट। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में इसका एप्लीकेशन क्या है, किसी भी सेल में Redox रिएक्शन की वजह से वो सेल आपको इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करके देता है, यानी वोल्टेज जनरेट करके देता है। ये रेडॉक्स का डायरेक्ट एप्लीकेशन है। मतलब अगर रेडॉक्स नहीं होता तो दुनिया में सेल्स नहीं होते। समझ रहे हो आप बात को? अगर Redox रिएक्शंस नहीं होते तो ना आपका फोन काम करता, ना आपका चार्जर काम करता, ना मतलब कोई भी चीज जो सेल पे चल रही है, रिमोट, एवरीथिंग, सेल पे चलने वाली चीजें एग्जिस्ट ही नहीं करती अगर रेडॉक्स, रेडॉक्स के एप्लीकेशंस नहीं होते, राइट। तो इसलिए काफी, इवन योर कार और स्कूटर दैट यू ड्राइव और बाइक और व्हाटएवर जिसमें बैटरी लगती है, वो भी इसी फंडे पे बेस्ड है ऑफ कोर्स, है ना। तो वहाँ पर ये डायरेक्ट एप्लीकेशन हो जाता है। ठीक है बच्चों, अ, एक, एक पॉइंट यहाँ पर चाहिए मुझे कि आप ऐड कर लो। I don't think they mentioned it here, but please add here the potential of, the potential of standard hydrogen electrode. क्या लिखा है देखो, potential of standard hydrogen electrode. Standard hydrogen electrode को हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं देखो लिखा है ना स्क्रीन पे, she, S H E, standard hydrogen electrode. The potential of standard hydrogen electrode is taken as 0 volt. कितना है स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को आप लोग क्या मान के चलते हो? It is taken as, it is not calculated as, it is assumed, it is arbitrarily given 0। समझ रहे हो बात को? यहाँ पे they mention see standard electrode potential of hydrogen electrode, but उसको क्या बोलते हैं? एस एच ई, है ना। It is S H E and it is used as a reference electrode. मतलब उसको यूज करके, उसको जीरो मान के बाकी सारे एलिमेंट्स, बाकी सारे मेटल्स की वैल्यूज बनाई जाती है, डिटरमाइन की जाती है। क्या ये बात समझ में आ रही है? एक आपका जो बेसिक पैरामीटर होता है इसके कंपैरिजन में बाकी सारी वैल्यूज गिनी जाती है।
ठीक है, so that brings an end to your chapter on redox. We'll just go through all the MCQ points quickly. बच्चों एक बार MCQ points को क्विकली रिवाइज कर लेते हैं ताकि आपके कॉन्सेप्ट थोड़े से और, अ, रिफ्रेश हो जाए। And the other topics of the exercises, जैसे कि जहाँ पे बैलेंसिंग है, फॉर्मूला लिखना है, majority we have already covered in session by session. Whatever is left out, जैसे कोई अगर ऑक्सीडेशन नंबर लिखने का क्वेश्चन है या बैलेंस करने का क्वेश्चन है, वो आप अपने प्रैक्टिस के लिए खुद से कर सकते हो, ठीक है। और उसके जो डाउट्स होंगे उसका सिर्फ एक फोटो क्लिक करके अपने ऐप पे चैट बॉक्स में डाल देना, I will give you the solution for that, right. Let's do the MCQs. पहला क्वेश्चन देखो, oxidation number of chlorine atoms marked as CLA and CLB in bleaching powder are. अच्छा सवाल, ब्लीच आप सबने सुना होगा, आपके घर में नॉर्मली जैसे अपने यहाँ पे वॉशरूम वगैरह यूज धोने के लिए ना वो टाइल्स धो वाइट हो जाती है एकदम, ब्लीच लगाते हैं, या कपड़ों पे ब्लीच लगाते, कपड़े पे ब्लीच, कपड़े पे भी ब्लीच लगाते हैं, राइट, वाइट करने के लिए। तो वो क्या है वो ब्लीचिंग पाउडर? वो C A C L O C L ऐसा है, यानी C A O C L two. अब उसका स्ट्रक्चर भी आपको दिया हुआ, करेक्ट। ब्लीच हम लोग कपड़ों पे भी करते हैं, राइट, है ना। अ, इसको, अ, हम्म, अब इसको हम लोग जज कैसे करेंगे, सोचो। इसको जज करने के लिए अपने को ऑक्सीजन का नंबर पता होना चाहिए। ऑक्सीजन इज माइनस टू है ना, कैल्शियम इज प्लस टू, ये सबको पता है कैसे। Oxygen minus two standard oxidation state है, मालूम ही है सबको। और कैल्शियम ग्रुप टू का एलिमेंट है, ग्रुप टू का मेटल है ना, अल्कलाइन अर्थ मेटल, तो प्लस टू। तो कैल्शियम ओवरऑल प्लस टू है, तो बचा अब क्या, ध्यान से देखना, ये क्लोरीन को माइनस वन मिलेगा, कैल्शियम के साथ जुड़ा हुआ है, कैल्शियम के साथ जुड़ा हुआ है माइनस वन, और इस क्लोरीन को क्या मिलेगा, प्लस वन। पूछो क्यों, क्योंकि ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है कि नहीं बच्चों? ये मैंने बताया ना आपको, मैंने आपको सीक्वेंस क्या याद कराया था, याद कर लो। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का सीक्वेंस देखेंगे तो फ्लोरीन सबसे इलेक्ट्रोनेगेटिव, फिर ऑक्सीजन, फिर क्लोरीन, यस और नो? तो ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो क्लोरीन उसके कंपैरिजन में क्या हो जाएगा, पॉजिटिव बन जाएगा, यानी कि ये वाला क्लोरीन प्लस वन है और ये वाला क्लोरीन माइनस वन है बच्चों। बोलेंगे सही है। तो minus one in C L A and plus one in C L B, that is your correct answer. Agreed? Okay. Then you have which of the following is not an example of redox?
इसको कैसे एनालाइज करना है? बहुत सिंपल एनालिसिस है। किसमें ऑक्सीडेशन नंबर का चेंज नहीं आ रहा है बच्चों। तो आप अगर डी ऑप्शन को देखोगे, चलो डी ऑप्शन को देखते हैं, क्या बोलता है वो, B A C, अरे सॉरी, B A C L two का बी एस ओ फोर बन गया, ऐसा बोला उसने। तो बेरियम का प्लस टू का प्लस टू ही रहा, करेक्ट बोल रहा हूं, बदला क्या? नहीं। क्लोरीन का माइनस वन का माइनस वन ही रहा, चेक करो, B S C L two में भी माइनस वन था, एच सी एल में भी माइनस वन है। आप बोलोगे हाँ। और सल्फेट में सल्फर यहां पे भी प्लस सिक्स था, सल्फेट का सल्फेट ही रहा, प्लस सिक्स यहां पे भी था, प्लस सिक्स वहां पे भी। कुछ बदला? None of the values have changed ना, तो obviously that is not a redox reaction. क्या ये बात समझ में आ गई? Easy, quite simple. अच्छा सी देखते हैं। There is a compound that contains A B and C. A का प्लस टू है, बी का प्लस फाइव है, सी का माइनस टू है। तो कंपाउंड का रिप्रेजेंटेशन कैसा होगा? ओवरऑल उन्होंने ये क्लियर बोला है कि आपको कि कंपाउंड न्यूट्रल है कि नहीं है, ऐसा कुछ बोला है? चार्ज है इस पर, उसमें ऐसा कुछ बोला नहीं, लेकिन चारों ऑप्शन न्यूट्रल दिए, चेक करो, option A B C D चारों के चारों न्यूट्रल दिए हैं, है ना बच्चों? अच्छा, ए और बी, ए और बी पॉजिटिव है, सी नेगेटिव है। ए और बी पॉजिटिव है, सी नेगेटिव है। तो क्या करना है? सिर्फ चेक करना है कि भाई सब जगह पे बैलेंसिंग हो रही है कि नहीं हो रही है चार्जेस की। चलो फटाफट चेक करो। अगर ए टू है तो ये दो मतलब प्लस फोर हो गया, B C three two minus, B कितना है फाइव, फाइव टू ज़ा प्लस टेन और थ्री टू ज़ा six minus two minus twelve. Balance हो रहा है क्या? Fourteen plus fourteen minus twelve, balance हुआ नहीं हुआ? न्यूट्रल चाहिए ना मॉलिक्यूल। कितने लोगों को नहीं समझा ये मैंने क्या किया, ऑनेस्टली बोलो, सबको समझा? देखो फिर से जिनको नहीं समझा, A two B C three twice, तो टोटल गिनो ना कितने हुए, बी टू मतलब दो बी हो गए और छह सी हो गए, करेक्ट है बच्चों? बोलो हाँ कि ना? A two B two C six, agreed. तो बस अब काउंट करके बता दो सर, दो ए मतलब प्लस चार, दो बी मतलब प्लस दस, चार और दस चौदह, प्लस फोर्टीन, और छह सी मतलब माइनस ट्वेल्व, तो ये तो बैलेंस नहीं हो रहा है। अब कर पाओगे इजीली? बताओ, चलो फटाफट कर लो। सेकंड वाले में देखो कितने हैं, तीन ए है, दो बी है और आठ सी है। एट टू जा माइनस सिक्सटीन, तीन ए प्लस सिक्स और ये हुआ ना, बैलेंस हुआ।
Plus six minus ten minus sorry plus ten और माइनस सिक्सटीन, हो गया balance. That is your answer, easy. बोलो हाँ कि ना? और कोई और किसी और ऑप्शन में आप लोगों को बैलेंसिंग दिख रही है क्या? चेक कर लेना, क्रॉस वेरीफाई कर लेना, नहीं दिखेगी। आंसर है ऑप्शन बी। इजी, सबसे अच्छा तरीका ये है। Okay, then you have P Q R S. यहां पे क्या करना है? बैलेंसिंग करके चेक करना है कि कोएफिशिएंट क्या आ रहा है। चलो बताओ। सबसे पहली बात तो क्रोमियम को बैलेंस करेंगे, देख लेना ध्यान से। पी क्यू आर एस इस पर्टिकुलर रिएक्शन में, राइट, आपका, अ, कोएफिशिएंट क्या आएगा फॉर द वेरियस रिएक्शंस। समझ में आ रही बात? और for the various reactants and products, sorry not reactions, reactants and products. थोड़ा दिमाग लगाओ, आर क्या होगा? थोड़ा सा दिमाग लगा लो, आर क्या होगा? टू। आर तो बाय डिफॉल्ट टू होगा। पूछो क्यों? क्योंकि भाई दो क्रोमियम है यहां पे, तो पी क्या हो गया automatically? One, easy, one C R two O seven. हाँ, पी और आर आ गया, आंसर आ गया ऑप्शन सी। यस और नो बच्चों, ज्यादा सोचना ही नहीं है। बैलेंसिंग करके बता दूं क्या आएगा। यहां पे वन, यहां पे सिक्स, यहां पे टू और यहां पे six. One six two six, easy, simple. Okay चलो, for the redox reaction find the correct statement. S N two plus gives, okay, S N tin जो है वो टू प्लस से फोर प्लस जा रहा है, टिन जो है वो टू प्लस से फोर प्लस जा रहा है, तो उसका क्या हुआ? ऑक्सीडेशन हुआ, रिडक्शन हुआ? टिन टू प्लस से फोर प्लस जा रहा है, अरे किसी अंधे को भी दिखेगा टू प्लस से फोर प्लस जा रहा है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? यस बच्चों, तो आंसर क्या है? ऑब्वियसली ऑप्शन ए, खत्म, आ ही, आ ही गया, पहला ही ऑप्शन आंसर है। Tin is undergoing oxidation, yes और नो? खत्म, बाकी सब बकवास है, छोड़ दो। यहाँ पे oxidation number of carbon in H two C O three है, नींद में से भी कर सकते हो। सर हाइड्रोजन प्लस वन होता है तो ये हो गया इंटू टू यानी कि प्लस टू, और ऑक्सीजन माइनस टू होता है तो ये हो गया माइनस सिक्स, तो ये कितना हो गया प्लस फोर, आंसर आ गया। यस, एकदम इजी है ना। Okay, stock notation for manganese dioxide. Manganese dioxide में मैंगनीज का नंबर क्या है बच्चों?
प्लस फोर। तो आंसर क्या हो गया स्टॉक नोटेशन का? M N four O two, Roman number में फोर। मतलब शायद दो सेकंड या तीन सेकंड भी मैं ज्यादा बोल रहा हूं, मतलब you look at the question and you get the answer, है ना। चलो, सुपर ऑक्साइड में ऑक्सीजन का नंबर क्या होता है? क्या ये हमने मार्क किया था? बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने बोला था एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से। ऑक्साइड में माइनस टू, पेरोक्साइड में माइनस वन, सुपर ऑक्साइड में माइनस हाफ, याद कर लो, सुपर ऑक्साइड में माइनस हाफ। अगर वो ऑक्साइड पूछता तो आप माइनस टू करते, पेरोक्साइड पूछता तो माइनस वन करते, सुपर ऑक्साइड पूछा है माइनस आधा, माइनस हाफ। ओके, कौन सा हैलोजन है जो हमेशा माइनस वन दिखाता है, कभी भी कुछ और नहीं दिखा सकता? Fluorine. Direct questions, most electronegative element, ये लिखवाया था बच्चों, लिख के ले लेना, most electronegative element, of course, yes. The process of SO2 gives S2Cl2 is, अच्छा सवाल, simple yet may confuse a lot of students. Why reduction? पहले में SO2 में प्लस फोर है और दूसरे वाले में प्लस वन है, प्लस वन, क्लोरीन माइनस है ना, ये माइनस वन है तो ये प्लस वन है, है कि नहीं? अच्छा, S two C L two मतलब मैं उसको एस सी एल ऐसे बोल दूं ना ऑब्वियसली, तो मतलब कि वो प्लस फोर से प्लस फोर से प्लस वन पे चला गया, कम हुआ, तो ऑब्वियसली उसका क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। ऐसा भी सोच सकते थे it lost the oxygen, oxygen का है नहीं है ना, ऐसा भी सोच सकते थे कि भाई ऑक्सीजन निकल गया, ऑक्सीजन निकल गया मतलब रिडक्शन हुआ। अरे हाँ सही है, है कि नहीं? सिंपल हो गई बात बच्चों, बहुत इजी। तो हमने यहाँ पे सारे क्वेश्चंस भी कवर कर लिए अपने, और आंसर द फॉलोइंग वगैरह जैसा मैंने कहा, देखो ये क्लास इलेवन का टॉपिक है, इसके थियोरेटिकल आंसर्स के पीछे मत भागो, इसके कॉन्सेप्ट समझ लो, इसके बैलेंसिंग वगैरह एक बार देख लो, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस कर लो, that should be more than enough. And for your college exams it's, it's okay, it's not a very big, uh, important chapter as such, ठीक है। Just do the concept because electrochemistry में जैसा मैंने मेंशन किया क्लास ट्वेल्व में अप्लाई करने हैं बेसिक आइडियाज, राइट। तो यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो जाता है पूरा का पूरा Redox reactions.